हेलो फ्रेंड्स, Bhavana Ka Zaika में आपका फिर से स्वागत है। आज मैं फिर आ गई हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज मैं बनाने जा रही हूँ moong dal kachori और उसके साथ आलू gobhi ki sabji. तो चलिए इस मज़ेदार रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं।
moong dal kachori बनाने के लिए हमें सबसे पहले आधा कप मूंग दाल फूलने के लिए तीन चार घंटे के लिए फूलने के लिए दे दिया है। उसे हम ग्राइंड कर लेंगे। ये थोड़ा दरदरा ग्राइंड करेंगे। ये देखिए हमारा मिक्सचर तैयार है। इसी तरीके का हमारा मिक्सचर होना चाहिए। अगर इसे और मोटा आप पीस सकें तो और अच्छा है। अब हम इधर एक पैन चढ़ा दें जिसमें हम कुछ मसाले डाले हैं। इसमें एक कप, एक चम्मच, एक चिल्ली है और एक चम्मच धनिया, आधा चम्मच सौंफ, आधा चम्मच जीरा। इन सभी मसालों को अच्छे से हम रोस्ट कर देंगे। जब तक इसमें एक अच्छी खुशबू आने लगेगी तब तक हम इसे भूनेंगे और हम देखिए हमारा भुना चुका है। अब हम इसे ठंडा होने के लिए दे देंगे। सभी मसालों को पहले अच्छे तरीके से ठंडा होने दें। ये देखिए हमारा मसाला ठंडा हो रहा है। तब तक हम इसमें एक पैन में एक चम्मच तेल दिए हैं, उसमें एक चम्मच जीरा। इसे अच्छे तरीके से पहले चटकने दें। हमारा जीरा चटक चुका है, इसमें हम दो चुटकी हींग डाल देंगे। इन सभी मसालों को अच्छे से रोस्ट हम कर लें। हमारा मसाला रोस्ट हो गया है। अब हम उसमें कुटी हुई अदरक एक इंच और दो हरी मिर्च काटी हुई ये डाल के इसे भी हम भून देंगे साथ में। इन सभी चीज़ों को अच्छे से भून लें। ये हमारा अच्छे से भुना चुका है। अब हम इसमें पिसी हुई जो दाल हमारी थी उसको इसमें डाल देंगे। पूरे दाल को इसमें डाल दें और हम इसे लगातार चलाते रहेंगे। ये ध्यान रखना है कि इसमें इस दाल को डालने के बाद लगातार हमें दाल को चलाते रहना है ताकि वो अच्छे तरीके से भुना सके। अब हम इसमें एक चम्मच नमक डालेंगे। आप नमक कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अब उसे सभी मसालों को एक साथ अच्छे तरीके से भून लेंगे। इसे अच्छे तरीके से चलाते रहें। ये देखिए चारों तरफ से स्क्रैच करते हुए इसे हमें चलाते रहना है। अब हम इसमें जो हमारे हमने मसाले भुने थे वो हम हमारे पिसा चुके हैं, उसे इसमें हम डाल देंगे टोटल मसाले को। इसे भी हम साथ में डाल के भूनते रहेंगे, चलाते रहेंगे। और इसमें हमारा ज़्यादा सूखा लग रहा है इसलिए हम इसमें एक चम्मच तेल और ऐड कर देंगे। इसमें तेल की आवश्यकता नज़र आ रही है ताकि हम इसे अच्छे तरीके से भून सकें। हम इसमें तेल डाल दिए। तेल के साथ भी इसे अच्छे तरीके से इसे भूनने के समय ध्यान ये रखना है कि इसे लगातार चलाते रहना है और हमें भूनना है मीडियम फ्लेम पे, बहुत ज़्यादा तेज़ आंच पे नहीं भूनना है। इसी तरीके से इसे दाबते हुए भून लेना है।
ये देखिए हमारा दाल अच्छे तरीके से भुना चुका है। इसमें थोड़े थोड़े गांठ पड़े हुए हैं, इसलिए हम इसे ठंडा करके ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए ग्राइंड करने के बाद कैसा टेक्सचर है, ऐसा ही टेक्सचर हमें चाहिए, इसलिए हमने इसे हल्का सा एक बार चला दिया है मिक्सी में। मिक्सी में चलाने से इसका टेक्सचर बहुत ही ज़्यादा अच्छा आ जाता है। अब हम इस इधर फिलिंग हमारा तैयार हो गया। अब इधर हम आटा, मैदा, आधा किलो मैदा लिए हैं। आधा किलो मैदा में एक चौथाई कप तेल डालेंगे। अब हम थोड़ा सा नमक, आधा चम्मच नमक नमक आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इन सभी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिला लें। अभी हम इसका एक सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। डो बहुत ज़्यादा कड़ा नहीं होना चाहिए, डो सॉफ्ट ही बनाना है, इसलिए थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसे हम मिला लेंगे अच्छे तरीके से। ये देखिए हमारा मैदा गुथा गया, इसे हम दस मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। हमारे दस मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे एक बार अच्छे तरीके से मिला देंगे। ये देखिए हमारा डो कितना सॉफ्ट और स्मूथ हुआ है। इसकी हम लोइयाँ बना लेंगे। इसी तरीके से पेड़ा जैसा बना के हम इसके एक कटोरी अगल बगल प्रेस करते हुए इसे हम कटोरी जैसा बना लेंगे और हम इसमें फिलिंग भर देंगे। एक से डेढ़ चम्मच जैसा आप कटोरी बना उसी के अनुसार पहले फिलिंग डाल के अगल बगल से पहले अच्छे से प्रेस कर दें ताकि हमारा फिलिंग अच्छे से बैठ जाए उसमें। अब इसे चारों तरफ से दाब के हम इसी तरीके से दाब देना है जैसा कि आप देख रहे हैं, और ऊपर वाले पार्ट को निकाल देंगे उसे अच्छे से प्रेस करके चारों तरफ दाबते हुए। आप चाहें तो इसे बेल भी सकते हैं, मैं इसे हाथ से ही सेट कर दूँगी। देखिए कचौड़ी के आकार का इसी तरीके से हम और भी आपको बना के दिखाते हैं। ये ऐसा ही हमारा कचौड़ी होना चाहिए। ये देखिए हमारा चार कचौड़ी हमने बना के रख लिया है। इधर तेल गरम करना चाहिए, तेल ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, हल्का गर्म ही होना चाहिए। उसी समय हमें कचौड़ियाँ डाल देनी है। तेल बहुत ज़्यादा गर्म ना करें, धीरे धीरे तेल हल्का हल्का गर्म होता जाएगा, उसी में हमारा कचौड़ी छनाता जाएगा। इसे अच्छे तरीके से गोल्डन ब्राउन होने तक छानें। इसे पलट पलट कर हमें गोल्डन ब्राउन कर लेना है। ये देखिए हमारी कचौड़ी कितनी फूली फूली हुई है। ये देखिए हमारा कलर इसी तरीके का हमारे कचौड़ी का कलर होना चाहिए, गोल्डन ब्राउन। ये हमारा परफेक्ट कलर है। इसी तरीके से हम और भी कचौड़ियाँ तैयार कर ले रहे हैं। और इधर हम अगले बार अब सब्ज़ी की तैयारी कर लेते हैं। सब्ज़ी के लिए मैंने आधा किलो गोभी और सात से आठ उबले हुए आलू लिए हैं। कुकर में हम एक चौथाई चम्मच तेल डाल दिए हैं। तेल को पहले गर्म होने दें, उसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे। आधा चम्मच जीरा, एक चम्मच मेथी, लाल मिर्च दो तीन और चार तेज़पत्ते। तेल गर्म होने के बाद इन सभी सूखे मसालों को डाल दें और फिर उसमें हम दो चुटकी हींग डाल देंगे।
इन सभी मसालों को चटकने दें, जब उसे अच्छी खुशबू आने लगेगी तब हम उसमें गोभी डाल देंगे। गोभी को सबसे पहले अच्छे तरीके से आप धो लें, तभी बनाएँ। गोभी को अच्छे से फ्राई कर लें। जब थोड़ा गोभी भुन जाएगा तब तक हम इसे बीच बीच में चलाते रहेंगे। हमारा गोभी भुना चुका है। अब हम उसी कुकर में आधा कप तेल और डालेंगे।
अब हम उसी कुकर में एक चौथाई कप तेल डाल के और आधा चम्मच।
उसमें एक आधा चम्मच जीरा, सरसों के दाने डालेंगे। जब हमारा तेल गर्म हो जाएगा उसके बाद देखिए हमारा तेल गर्म हो चुका है उसमें सरसों के दाने चटक रहे हैं। जब सरसों के दाने अच्छे तरीके से चटक जाएँ तो उसमें हम दो टमाटर कटा हुआ उसमें डाल देंगे। टमाटर डालने के बाद जल्दी से ढक दें ताकि अगल बगल तेल छिटके नहीं। टमाटर को अच्छे से सॉफ्ट होने दें पहले। देखिए हमारा टमाटर एक बार चला दिए हैं, थोड़ा सॉफ्ट हो रहा है धीरे धीरे। हम गैस के फ्लेम को कम कर देंगे और उसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर। और उसमें और अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट एक चम्मच भर के। अब इसे अच्छे तरीके से टमाटर के साथ हम पका लेंगे सभी मसालों को। सभी मसालों के साथ टमाटर को अच्छे से पकने दें। ऐसे बीच बीच में चलाते रहें और टमाटर को पकने दें। अब हम उसमें एक चम्मच नमक ऐड कर देंगे। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इतनी सब्ज़ी हमें पाँच लोगों के लिए बना रही हूँ। आप जितने लोगों को बनाना है उसके लिए आप ज़्यादा या कम क्वांटिटी कर सकते हैं। सब्ज़ी को इसी तरीके से चलाते रहना मसालों को। अब हम उसमें ये उबले हुए आलू को हाथ से ही तोड़ के डाल लेंगे। काट के डालने से अच्छे से नमक अंदर नहीं जाता, इसलिए थोड़ा तोड़ के डालें तो सभी मसालों का टेस्ट अंदर तक जाता है। इसलिए हमने टमाटर आलू को तोड़ के डाला है। आलू को भी अच्छे से टमाटर और मसालों के साथ भून लें। पाँच मिनट तक इसे लगातार चला के भूनते रहना है। उसके बाद हम उसमें भुने हुए गोभी डाल देंगे। गोभी आलू को एक साथ भी दो तीन मिनट तक लगातार चलाते रहें ताकि हमारे गोभी में भी सभी मसालों का टेस्ट चला जाए। इसीलिए थोड़ा देर तक, पाँच मिनट तक लगातार गोभी के साथ सब्ज़ी को भूनते रहें। ऐसे ढक दें थोड़ी देर के लिए। बीच बीच में चलाते रहना। इसे चार से पाँच मिनट तक लगातार पकाना है। उसके बाद हम उसमें एक कप पानी भर के डाल देंगे। अगर आपको रस वाली खानी है तो पानी दें, अगर आपको सूखी सब्ज़ी रखनी है तो पानी आप नहीं भी दे सकते हैं। थोड़ी देर और बंद करके ऐसे ही पका लें। अब हम उसमें एक चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल देंगे। गरम मसाले पाउडर को भी अच्छे से सब्ज़ी में मिला देंगे। अब इसे अच्छे से मिला के हम एक थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे।
हरा धनिया डालने के बाद हम कुकर के ढक्कन को बंद कर देंगे और इसे एक सीटी आने तक हमें पकने देना है। एक सीटी आ चुका, हमारा सब्ज़ी अब तैयार है। ये देखिए कितना खूबसूरत कलर हमारी सब्ज़ी का आया है, हमारी सब्ज़ी तैयार है। अब हम इसे सर्व करते हैं। आलू gobhi ki sabji इसे हम धनिया पत्ती से गार्निश कर लेते हैं, जिससे कि देखने में और भी ज़्यादा खूबसूरत लगे। हमने खीर बनाई है साथ में। खीर की खीर की रेसिपी हमारे चैनल पर अवेलेबल है, आप उसे भी ट्राई कर सकते हैं साथ में। इन कचौड़ियों के साथ सब्ज़ी, कचौड़ी और खीर खाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है। किसी भी आप त्यौहार में इसे बना सकते हैं। आप भी अपने इसे अपने घर पे ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल
मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के।